वेल्कम टू सैन अकेडमी पल्ली करने क्लास शिक्स यल्त्री हिंदी इच्चा पोएब इच्चा का अर्थ क्या है इच्चा का अर्थ है आशा मन में जो आशा है उसके बारे में इस कविता में दिया गया है मेंडक की केवल इच्चा है बादल आये बरसे जल मोर चाता है वक नाचे गिर आये खाले बादल मेंडक यानि फ्रॉग फ्रॉग को बादल आना और वर्शा आना बहुत पसंद है क्योंकि पानी में केलना चाहता है मोर को बादल लाना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उसी समय वो नाच सकता है अब दूसरा पंति के बारे में तितली का मन है वख देख रंग भी रंगे फूल खिले कोयल चाह रही बसंत की शोबा चारों ओर मिले तितली यानी बटरफले बटरफले का मन में जो रंग भी रंगे फूलों किलते हैं तो वो जाके शाहद ले सकता है और कोयल को बसंत रितू बहुत पसंद है इसलिए बसंत रितू की आगमन के लिए इंतसार कर रहा है अब तीसरा पंक्त पक्षियों शोर मचाएंगे उसे सुनने का इच्चा है रात को नदी का इच्चा क्या है वो चाहती है हमेशा उपर नीचे उटकर उचलना चाहती है और मा का मन में जो इच्चा है कुशियों में हमारा गर को डूब डूब आना है इसलिए हम परिवार के साथ शोर मचाना चाहती है और एक इच्चा मेरी है देखूं मैं संसार सभी जितने बच्चे है दर्ती पर सबसे मिलूं तूरंद अभी इसका लेकक है डाक्टर शी प्रसाद हमारे मन में जो इच्चा है सारी दुनिया को देखना है और इस दर्ती पर जितने बच्चे हैं सब लोग मिल जुल कर रहना है ये अच्ची कविता के बारे में मैं आपको बठा दिया बच्चों इस कविता जैसे आपके मन में भी कुछ इच्चा होगा उसके बारे में भी आप मुझे बताना चाहिए धन्यावाद बच्चों